Hi foodies, welcome to my YouTube channel foodies incline. आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ एक चॉकलेट डेजर्ट की रेसिपी। आज हम बनाएंगे चॉकलेट पुडिंग। बहुत ही डिलीशियस टेस्टी बनती है ये। और तो चलिए फटाफट से रेसिपी शुरू करते हैं। तो इसको बनाने के लिए यहाँ मैंने आधा लीटर दूध को गैस पर रखा है और इसमें हम एक उबाल आने देंगे और तब तक हम जो ड्राई इंग्रेडिएंट है उनको देख लेते हैं। तो यहाँ मैंने लिया है एक बाउल जिसमें मैं डाल रही हूँ थ्री टेबल स्पून मिल्क पाउडर और उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ two table spoon cocoa powder और उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ टू टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर। दो बड़े चम्मच ही हम इसमें कॉर्नफ्लोर कॉर्नफ्लोर डालेंगे। और बस अब इन सभी ड्राई इंग्रेडिएंट को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। यहाँ मैंने देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया है और हमारे दूध में जो उबाल आ गया है और अब हम गैस का फ्लेम जो है आ, कम कर देंगे। और अब इसमें हम ये जो ड्राई इंग्रेडिएंट है उसको हम थोड़ा थोड़ा मिलाते जाएंगे और इसको विस्क की हेल्प से इसको मिक्स करेंगे। थोड़ा थोड़ा ही डालेंगे, एक साथ में नहीं डालना है पूरा। तो इसी तरह थोड़ा थोड़ा डालेंगे और मिक्स करेंगे विस्क से और बिल्कुल भी लम्प्स नहीं पड़ने चाहिए ताकि। तो यहाँ मैंने थोड़ा थोड़ा करके सारा डाल दिया है और इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस की फ्लेम मैंने मीडियम रखी है और अभी मैं इसमें डाल रही हूँ चीनी। तो यहाँ मैं चार चम्मच चीनी डाल रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ज़्यादा कम कर सकते हैं। तो इसको डालकर हम मिक्स करेंगे अच्छे से और इसको गाढ़ा होने तक हमें पकाना है। यहाँ देखिए इसमें उबाल आ रहा है और गाढ़ा भी हो रहा है। और इस स्टेज पर मैं इसमें डाल रही हूँ डार्क चॉकलेट। ये अमूल की डार्क चॉकलेट है जिसे मैंने डाली है तीस ग्राम के करीब मैंने डाली है और इसको डालकर हम मिक्स करेंगे और चॉकलेट को मेल्ट होने देंगे। और ये देखिए इसमें बबल्स आना स्टार्ट हो गए हैं और आप इसको इस तरह से चेक कर सकते हैं। ये देखिए चम्मच के पीछे इस तरह से कोट हो रहा है तो मतलब हमारा रेडी है। गैस की फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दी है और अब मैं इसमें डाल रही हूँ वनीला एसेंस। हाफ टी स्पून के करीब मैंने वनीला एसेंस डाला है और इसको डालकर हम मिक्स कर देंगे और बस तीन से चार मिनट हम इसको ठंडा होने देंगे। उसके बाद में हम इसे ट्रांसफ़र करेंगे सर्विंग बाउल में। तो यहाँ अब मैं इसे ट्रांसफ़र कर रही हूँ एक बाउल में।
और इसको अब हम फ्रिज में रखेंगे सेट होने के लिए तीन से चार घंटे या फिर ओवरनाइट। तो इसे मैंने ओवरनाइट फ्रिज में रखा था, आपको फ्रिज में रखना है, फ्रीजर में नहीं। और अब ये सेट हो गया है तो इसे अब मैं गार्निश कर रही हूँ वाइट चोको चिप्स से। और तैयार है हमारी डिलीशियस चॉकलेट पुडिंग और बहुत ही टेस्टी लगती है ये और आप ज़रूर बनाएँ इसे और इन्जॉय करें। और रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलूँगी आपसे अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।